Hey friends, welcome back at my YouTube channel the coding house. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं कि आप C Programming Language का First Project कैसे बना सकते हो। इसलिए इससे पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि आप किस तरह से डेव सी प्लस प्लस को जो है वो इंस्टॉल कर सकते हो for C and C plus plus programming language. तो इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं कि आप कैसे सी प्रोजेक्ट का First Project और C Programming Language का First Project बना सकते हो। तो मेरे पास यहाँ पे डेव सी प्लस प्लस की आईडी, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। और तो मैंने इसको ओपन कर लिया है। ओपन जैसे ही आप इसको फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का व्यू आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे बिल्कुल ये एम्प्टी होगा, कोई भी चीज़ लिखी हुई नहीं होगी। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस नज़र आएंगे। फाइल लिखा हुआ होगा, edit, search, view, project, execute tools and style, window help etcetera. तो यहाँ पे आपने क्या करना है, फाइल पे क्लिक करना है। फाइल पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे आ जाना है, न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे क्लिक करोगे प्रोजेक्ट पे, क्योंकि हम न्यू प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं तो इसीलिए हम न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देंगे। प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद अब ये हमसे पूछ रहा है कि आप कौन से फॉर्मेट में जो है अपना प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो, विंडोज़ एप्लीकेशन है या console, static library, D L L, empty project. तो मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगा कंसोल एप्लीकेशन। कंसोल एप्लीकेशन को सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करूँगा कि मैं यहाँ पे सी प्लस प्लस यूज़ करना चाहता हूँ या सी प्रोजेक्ट यूज़ करना चाहता हूँ। <clears throat> तो मैं यहाँ पे सी प्रोजेक्ट सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद मैं इसको कर दूँगा ओके। तो जैसे ही मैं यहाँ से इसको ओके करूँगा तो ओके करने के बाद अब ये मुझसे पूछ रहा है कि आप अपने प्रोजेक्ट को कहाँ पे सेव करना चाहते हो। तो उसके लिए मैं आ जाऊँगा यहाँ पे डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे मैंने एक फ़ोल्डर बनाया हुआ है thecodinghouse के नाम से। तो इस फोल्डर में मैं अपने प्रोजेक्ट को सेव कर देता हूँ ताकि ना कि अगर कभी मैं अपने प्रोजेक्ट को ओपन करूँ कुछ घंटों बाद या बाद में अगर मैं ओपन करूँ इसको, तो एटलीस्ट मेरे पास ये मुझे पता हो <clears throat> कि कहाँ पे मेरी फ़ाइल सेव है। तो यहाँ पे thecodinghouse को मैं सेलेक्ट कर लूँगा और इसके बाद मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँगा ओके पे। ओके पे क्लिक करने के बाद अब ये हमसे पूछ रहा है कि आप प्रोजेक्ट नेम भी कौन सा देना चाहते हो। आप चाहें तो इसको नेम भी चेंज कर सकते हो, हाँ, कुछ भी नाम चाहें आप इसको दे सकते हो। तो मैं यहाँ पे फ़ाइल नेम सेम रखना चाहूँगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोजेक्ट वन, तो मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट वन ही रहने दूँगा और फिर इसको मैं कर दूँगा यहाँ पे सेव। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे सेव किया तो सेव करने के बाद आ, कुछ इस तरह के ऑप्शंस मेरे सामने आ गए। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ये कुछ इंक्लूड सा लिखा हुआ है और यहाँ पे भी कुछ जो है वो फ़ॉन्ट्स वगैरह लिखे हुए हैं और यहाँ पे भी एक फ़ाइल बन चुकी है प्रोजेक्ट के नाम से और यहाँ प्लस का ऑप्शन है, ये मेन फाइल। अब मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा कि ये सारा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये प्रोजेक्ट का क्या काम है। और इस लेक्चर में सिर्फ आपको यही सिखाना था कि आप डेव आईडी को यूज़ करते हुए डेव सी प्लस प्लस को आप सी प्रोग्रामिंग या C plus plus programming language का न्यू प्रोजेक्ट कैसे बना सकते हो। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो समझ आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you friends, thanks for watching.